देखिए, म्यूचुअल फंड में ये आज से नहीं बल्कि हमेशा से ये होता रहा है कि कभी कोई एएमसी अपने फंड में lumpsum बंद कर देती है, कभी कोई एसटीपी बंद करती है, कभी कोई एसडब्ल्यूपी बंद करती है। इस तरह का मामला चलता रहता है और ज़रूरत पड़ने पर उसको open भी किया जाता है। इससे पहले मैंने कई सारी वीडियोस बनाए हैं जिसे मैंने आपको लगभग दो वीडियो मैंने बनाया है, जिसे मैंने एक वीडियो में मैंने आपको ये बताया हुआ था कि टाटा स्मॉल कैप फंड में जब lumpsum investment का विंडो क्लोज कर दिया गया था, उसके बाद और एसबीआई का तो ऑलरेडी क्लोज ही है, उसके बाद Nippon India small cap fund ने भी अपने अंडर में lumpsum investment को बंद कर दिया था। बट आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसबीआई के कुछ ऐसे फंड्स के बारे में जिसमें lumpsum open कर दिया गया है। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, बिल्कुल मार्केट अभी अपने लास्ट पॉइंट पे आने को है और उसके आसपास में है, लेकिन SBI Mutual Fund ने अपने कुछ फंड से lumpsum investment का विंडो बिल्कुल open कर दिया है। वहां पर आप lumpsum भी कर सकते हैं, एसटीपी भी कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं डिटेल्स में। एसबीआई के अलावा कुछ और भी एएमसी है जिसने अपने म्यूचुअल फंड में lumpsum investment का विंडो open कर दिया है। कौन कौन से है और कौन कौन से फंड है, इन सारे डिटेल्स पे हम बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए उन लोगों के पास जो लोग इस तरीके की वीडियो देखना पसंद करते हैं। तो चलिए अब हम सबसे पहले एसबीआई के बारे में बात करते हैं। एसबीआई की अगर हम बात करें तो 3 जुलाई 2023 से SBI Mutual Fund ने अपने इंटरनेशनल इक्विटी फंड का विंडो open कर दिया है। यहाँ तक कि आप समझ चुके हैं, मतलब यहाँ पर अब आप चाहे तो lumpsum कर सकते हैं, चाहे तो एसटीपी कर सकते हैं, या चाहे तो किसी और भी फंड से इस फंड में स्विच करना चाहें, मतलब टोटल पैसे किसी और फंड का इस फंड में लगाना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं, समझ रहे हैं। अब यहाँ पर अगर आपको मैं फंड का नाम बताऊँ तो सबसे पहला फंड है SBI international access US equity fund है, जो कि 3 जुलाई से इस फंड में एसआईपी भी आप कर सकते हैं और वो सारा चीज़ कर सकते हैं जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, समझ रहे कि नहीं। अभी तक इस फंड का विंडो बिल्कुल क्लोज था, इसमें कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं किया जा रहा था, यहाँ तक कि, कि आप एसटीपी वगैरह भी नहीं कर सकते थे और दूसरी बात मतलब एसआईपी वगैरह भी नहीं कर सकते थे। बट अब आप एसआईपी भी कर सकते हैं, lumpsum भी कर सकते हैं, एसटीपी भी कर सकते हैं और किसी दूसरे फंड से आप स्विच करना चाहें तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इंटरनेशनल इक्विटी की अगर हम प्रेजेंट की बात करें तो बहुत सारी जगहों पे सस्ता देखने को मिल रहा है, लेकिन इस सस्तेपन को देखकर अभी आप अपने दिल को ज़रा मतलब ड्राई मत, बल्कि ये आने वाला टाइम में 2 साल, 3 साल, 4 साल के बाद, 4 से 5 साल के बाद ये अच्छे खासे लेवल पर नजर आएगा और यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। उसके बाद अब हम दूसरी एएमसी की बात करते हैं जिसने अपने म्यूचुअल फंड से lumpsum का विंडो open कर दिया है, समझ रहे हैं, तो वो है PGIM India. जी, PGIM India ने भी अपने म्यूचुअल अपने कुछ इंटरनेशनल इक्विटी फंड से आ, मतलब lumpsum का विंडो open कर दिया है, समझ रहे हैं कि नहीं। अगर फंड का मैं नाम बताऊं तो सबसे पहला फंड है PGIM India global equity opportunities fund. दूसरा नंबर पे जो फंड आता है वो दूसरा नंबर का फंड है PGIM India emerging markets equity fund. और तीसरे नंबर का जो फंड है वो है PGIM India global select real estate securities funds of funds, समझ रहे कि नहीं। तो ये तीन फंड्स हैं जहां पर पीजीएम इंडिया ने इन फंडों से मतलब lumpsum investment का जो विंडो है उसे open कर दिया है। यहां पर अब आप lumpsum के ज़रिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। देखिए अब यहां पर एक बहुत ही ज़रूरी बात करना चाहूँगा, आखिर ऐसा क्यों करती है एएमसी कि कभी lumpsum का विंडो ऑन करती है, कभी ऑफ करती है, कभी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल सिरे से बंद कर देती है, किसी तरह का कोई फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं लेती है और कभी वो ऑन कर देती है। तो देखिए बहुत सारे रीज़न है जिस रीज़न की वजह से कभी lumpsum विंडो को open किया जाता है और कभी क्लोज कर दिया जाता है। ख़ास तौर से आज मैंने इस वीडियो में जिस तरह के फंड्स के बारे में मैंने बात किया है उस तरह के फंड्स की अगर हम बात करें कि इस तरह के फंड्स में आखिर क्यों विंडो को क्लोज कर दिया जाता है, तो देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। पिछले साल क्या हुआ था, सेबी ने एक रेगुलेशन लेकर आया था जिसमें मतलब इक्विटी, इंटरनेशनल इक्विटी जो होती है ना, उसमें एक वसूल होता है कि भाई आप इतने पैसे से ज़्यादा नहीं ले सकते, एक लिमिटेशन होती है। अगर उस लिमिटेशन से ज़्यादा पैसे आप लेना चाहेंगे तो नहीं ले सकते हैं या कोई भी एएमसी नहीं ले सकती है। तो जब वो लिमिटेशन कंप्लीट हो जाती है तब वो अपने विंडो को क्लोज कर देती है कि वहाँ पर lumpsum आप नहीं कर सकते हैं, एसटीपी वगैरह भी या कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट आप नहीं कर सकते हैं। बट मान कर चलिए कभी कभार ऐसा होता है कि मान कर चलिए दो हज़ार करोड़ मतलब पैसे लेना था, एएमसी ने ले लिया, लेकिन बीच में कभी मार्केट गिरी जिसकी वजह से हेड स्पेस हो गया। हेड स्पेस का मतलब क्या होता है कि बीच में लोगों ने पैसे निकाल लिए, समझ रहे हैं कि नहीं। अब कुछ पैसे निकल गए, अब 2000 करोड़ में कुछ घट गया, तो अब रेगुलेशन के मुताबिक ये होता है कि एएमसी जितना पैसा कम पड़ रहा है उतने पैसे को मतलब पूरा करने के लिए अपने विंडो को open कर सकती है और इसीलिए कभी विंडो open हो जाता है और कभी क्लोज हो जाता है। यहाँ पर एक बात और भी बहुत मेन है, जिस तरह के फंड्स की हमने बात की है इसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इसमें इन्वेस्टमेंट क्या आपके लिए सही है या नहीं है। तो देखिए अगर डाइवर्सिफिकेशन के हिसाब और उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखने की कोशिश करें तो ये फंड बहुत ही अच्छा है। और मैंने जैसा कि पीछे कहा भी है कि आने वाला टाइम में मतलब चार साल पाँच साल के बाद यहाँ पर एक अच्छा रिटर्न्स देखने को, एक अच्छा बेनिफिट देखने को मिल सकता है, समझ रहे हैं कि नहीं। तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं डाइवर्सिफिकेशन के हिसाब से, ये ठीक ही ठाक होते हैं। लेकिन रिस्क के हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं कि कितना आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तो आपको 10 से 15% ही एलोकेशन होना चाहिए इस तरह के फंड में, समझ रहे कि नहीं। मान कर चलिए कि आप दस हज़ार रुपये अब आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो सिर्फ एक हज़ार रुपये ही आप इसमें एक हज़ार पंद्रह सौ ही रुपये मतलब आप इस तरह के फंड में इन्वेस्टमेंट करिए, उससे ज़्यादा का एलोकेशन देना मेरे ख्याल से सही नहीं रह सकता है। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही हो। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए हर उन लोगों के पास जो लोग इस तरीके की वीडियो देखना पसंद करते हैं। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट एंड इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए all the best, thank you, thank you for watching.